हैं? वही सवाल है इसकी एड्स, इसकी लगाओ बम्पर एड्स, नॉन की बॉडी एड्स हैं?
Hello everyone, welcome back to Target for IQ. मेरा नाम है वैभव। जैसा कि हम सब लोग जानते हैं, फर्स्ट जुलाई से हमारे जो 3 criminal laws थे वो एनफोर्स हो चुके हैं, जिसने आईपीसी, सीआरपीसी, इंडियन एविडेंस तीनों को रिप्लेस कर दिया है। अब आईपीसी को रिप्लेस किया है बीएनएस, दैट इज भारतीय न्याय संहिता। इंडियन एविडेंस एक्ट को किया है भारतीय साक्ष्य अधिनियम, एंड सीआरपीसी को किया है भारतीय नागरिक सुरक्षा अधिनियम। अब फर्स्ट जुलाई से तीन, तीनों criminal laws एनफोर्स हो चुके हैं पूरे भारत में। बट अब ऐसी न्यूज़ आ रही है कि जो criminal laws थे हमारे, जो तीन नए criminal laws थे, अब ये अमेंड होने जा रहे हैं। ठीक, अभी अभी तो लॉज तैयार हुए हैं, वो भी बिल्कुल नए नए, और ऐसा क्या हो गया कि ये अब अमेंड होने जा रहे हैं और वो भी जल्दी। ठीक, तो जैसे ही हम सबको पता है, जब ये पार्लियामेंट में डिस्कशन स्टार्ट हुआ था कि आईपीसी, सीआरपीसी और आईपीसी, सीआरपीसी और इंडियन एविडेंस एक्ट को रिप्लेस करने की बात चलनी स्टार्ट हुई थी, तो इसका प्रोटेस्ट हर जगह ही शुरू हो गया था, चाहे अपने एडवोकेट्स हों, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हो, कोई भी इस कानून से खुश नहीं था। ठीक, खुश क्यों नहीं थे? क्योंकि बहुत सारे स्टेट्स हमारे, यानी कि साउथ इंडिया में बहुत जगह ऐसे हैं जहाँ पे लैंग्वेज बैरियर आ जाता है, उनको हिंदी अच्छे से समझ में नहीं आती और वो बोल भी नहीं पाते। तो उन्होंने यही बोला था कि आप इन एक्ट्स के जो नाम हैं वो हिंदी में ही लेकर आए हैं, यानी कि आपका जो शॉर्ट टाइटल है इस एक्ट्स का वो आपका हिंदी में है। तो उन्होंने यही बोला था कि हिंदी में क्यों है, इंग्लिश में था भाई, आईपीसी हमारी इंग्लिश में थी, Indian penal code, evidence, Indian evidence act, CrPC, code of criminal procedure, ये सब इंग्लिश में था। तो जो हिंदी बेल्ट है उनको भी प्रॉब्लम नहीं थी इसको इंग्लिश में प्रोनाउंस करने में, और जो साउथ इंडियंस हैं उनको भी प्रॉब्लम नहीं थी इसको इंग्लिश में प्रोनाउंस करने में। तो उनका कंसर्न यही था कि ये जो लैंग्वेज आप हिंदी में लेकर क्यों आए हैं। तो इस बात से भी काफ़ी प्रोटेस्ट किए जा रहे थे अलग अलग जगह पर। ठीक, फिर प्रोटेस्ट का एक और रीज़न था, वो था नो स्टेट कंसल्टेशन, यानी कि जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट थी उन्होंने हर एक स्टेट से कोई भी प्रॉपर तरीके से प्रॉपर मीन्स का यूज़ ना करते हुए कोई भी प्रॉपर कंसल्टेशन नहीं की गई थी कि हम ऐसे ऐसे एक्ट लेकर आ रहे हैं, इसमें अगर आपको कोई चेंजेस करने हैं या कोई एक्ट, कोई प्रोविज़न नहीं अच्छा लगा तो आप हमसे कंसल्ट करिए। ये इस बारे में कोई भी बात नहीं कही गई थी और ये भी एक रीज़न था कि प्रोटेस्ट स्टार्ट हो रखा था हर जगह पर। ठीक, तीसरी बात थी इम्प्रॉपर सेक्शंस इंसर्टेड। बहुत जगह एडवोकेट्स ने स्टेट गवर्नमेंट्स की जो कमिटीज़ बनती है उन कमिटीज़ के बनने के बाद ये बोला गया था कि जो बिल बना है, न्यू बिल बना है criminal laws का, उसमें जो कुछ सेक्शंस ऐसे हैं जो इम्प्रॉपरली इंसर्टेड किए गए हैं, उनकी कोई भी आवश्यकता नहीं थी।
फोर्थ पॉइंट था improper procedure followed in parliament, यानी कि जब ये एक्ट पास किया गया था दिसंबर में तो जो प्रोसीजर फॉलो किया जाना चाहिए था वो प्रोसीजर फॉलो नहीं किया गया, ठीक। तो ये चार पॉइंट्स थे जिस पॉइंट पे हमारा प्रोटेस्ट किया गया था, विरोध किया गया था इस नए तीन criminal law को लागू करने से पहले। अब पहले जान लेते हैं कि ये जो हमारे new criminal laws हैं कि अब इनको क्या हम अमेंड कर सकते हैं। अभी अभी तो आए हैं, और अगर लॉज अमेंड करने हैं तो ये पावर किसके पास है। जैसे कॉन्स्टिट्यूशन में हम जानते हैं कि जो हमारा सेवेंथ शेड्यूल है, तीन सेवेंथ शेड्यूल में तीन लिस्ट होती हैं। पहली लिस्ट होती है हमारी यूनियन लिस्ट, दूसरी होती है हमारी स्टेट लिस्ट, तीसरी होती है हमारी कंकरेंट लिस्ट। तो जो यूनियन लिस्ट होती है उसमें जितने भी लॉज जो सिर्फ और सिर्फ हमारे यूनियन टेरिटरी में अप्लाई होते हैं, यूनियन टेरिटरी हो गए, सेंट्रल गवर्नमेंट में अप्लाई होते हैं, वो पावर किसके पास है चेंज करने की, वो सिर्फ हमारे यूनियन गवर्नमेंट के पास पावर है, ठीक। ऐसे लॉज जो खाली आपके स्टेट में अप्लाई होते हैं वो पावर किसके पास है, वो स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर है। और कुछ ऐसे लॉज होते हैं जो हमारे स्टेट में भी अप्लाई होते हैं, जो हमारे सेंट्रल में भी अप्लाई होते हैं, यूनियन टेरिटरी में अप्लाई होते हैं। तो ऐसे लॉज को कौन चेंज कर सकता है, ऐसे लॉज को हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों कर सकते हैं, ठीक। अब बात आती है जो ये तीन new criminal laws हैं ये कहाँ पे फॉल करेंगे, यूनियन, स्टेट या कंकरेंट। तो ये हमारा कंकरेंट मैटर होता है। इवन कुछ क्वेश्चंस प्रीलिम्स में ये भी पूछे गए हैं कि आईपीसी हो गया, सीआरपीसी हो गया, तो ये कौन से लिस्ट में फॉल करते हैं, यूनियन, स्टेट, कंकरेंट। तो याद रखना ये जितने भी लॉज हैं, तीन criminal laws, ये तीनों के तीनों हमारे कंकरेंट मैटर के एक ऑब्जेक्टिव्स हैं, ठीक। तो इसमें क्या हो सकता है, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे ये इन नए तीन कानून में चेंजेस ला सकते हैं, और अगर सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो वो भी चेंजेस ला सकते हैं, ठीक। तो ये जो अमेंडमेंट की बात करी गई है, ये बात उठाई है कर्नाटका और तमिलनाडु राज्य ने। कर्नाटका और तमिलनाडु की जो गवर्नमेंट है वो चाहते हैं कि हम इन तीन criminal laws जो एनफोर्स हुए हैं फर्स्ट जुलाई से, इनमें चेंजेस लेके आए, क्योंकि इनका तो राइट है, कंकरेंट लिस्ट में फॉल करता है, तो अगर सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो वो भी चेंज कर सकती है, अदरवाइज स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो वो भी चेंज कर सकते हैं, ठीक। तो names of laws to be in English among suggestions by Karnataka. अब क्या हुआ था, जब पार्लियामेंट बिल पास होने से पहले सेंट्रल गवर्नमेंट ने सजेशंस मांगे थे हर स्टेट से कि आपके क्या क्या सजेशंस हैं। स्टेट गवर्नमेंट्स ने अपने सजेशंस तो दिए, बट कर्नाटका बोलती है कि कर्नाटका गवर्नमेंट ने बोलना है कि ये जो सजेशंस हमने दिए थे इसको माना ही नहीं गया, सिर्फ एक औपचारिकता करी गई थी हमारे सजेशंस मांग के। पहली सजेशन क्या थी कर्नाटक गवर्नमेंट की कि ये जो लॉज लाए हो आप इंग्लिश में, इनका नाम चेंज करिए।
आप भारतीय नागरिक सुरक्षा लाए हो, आप भारतीय साक्ष्य अधिनियम लाए हो, आप भारतीय न्याय संहिता लाए हो, इनका नाम चेंज करके आप इनको इंग्लिश में करिए। पहले भी तो इंग्लिश में थी, कोई प्रॉब्लम किसी को नहीं आ रही थी, ना किसी ने कोई कभी कोई ऑब्जेक्शन उठाया कि इनका नाम इंग्लिश में क्यों है। तो हिंदी में हाँ जो हमारे नॉर्थ बेल्ट है इंडिया की, उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तो मैनेज कर लेंगे। बट जो साउथ इंडियन पार्ट है, तेलंगाना हो, अपना तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, इनको प्रॉब्लम आ सकती है। तो उन्होंने अपना एक सजेशन यही दिया था कि इंग्लिश का नाम आप हटाइए, जिसको कंसिडर हम सब जानते हैं नहीं किया गया, क्योंकि अभी भी नाम हिंदी में ही है। State government questions new provisions as violations of human rights. जो कर्नाटका स्टेट गवर्नमेंट है ना, उनका कहना है कि कुछ प्रोविजंस ऐसे ऐड किए गए हैं या ऐसे अभी भी इस न्यू कानून में हैं जो ह्यूमन राइट्स के वॉयलेशन करते हैं। ठीक, तीसरा पॉइंट है suggestions suggest retaining IPC section numbers for legal continuity. उन्होंने अपने सजेशंस में सेंट्रल गवर्नमेंट को भी बोला था कि जो आईपीसी की जो सेक्शन नंबर्स अभी हैं, पुराने वाली जो आईपीसी, मैं बीएनएस की बात नहीं कर रहा हूँ, सजेशन में बोला गया था कि जो आईपीसी के सेक्शन नंबर्स हैं आप उनकी कंटिन्यूटी रखिए, उनको चेंज मत करिए। कि जो सेक्शन हमारा 300 था मर्डर का, सबको पता था 300 क्या होता है, मर्डर होता है, 302 में पनिशमेंट मिलेगी, 307 में अटेम्प्ट होता है, ये सबको पता था। अब आप इसके नंबर्स चेंज कर रहे हो तो जो लीगल एक कंटिन्यूटी बनी हुई है आईपीसी को लेकर, वो कहीं ना कहीं अफेक्ट हो जाएगी। तो ये सजेशन भी दिया गया और इस सजेशन को भी नहीं माना गया, क्योंकि हम सब जानते हैं बीएनएस में सेक्शंस ऊपर नीचे कर दिए गए हैं। Karnataka chief minister has sent several suggestions to the union home minister Amit Shah about the three criminal laws. तो जो चीफ मिनिस्टर हैं कर्नाटक, उन्होंने बोलते कि हमने काफ़ी सजेशंस दिए थे अपने होम मिनिस्टर अमित शाह जी को, बट उन्होंने वो कंसिडर नहीं किए, which came in effect in India repealing the colonial area IPC. ठीक, furthermore the state government is contemplating amending the provisions of the laws at the state level. तो अब कर्नाटक हाई कोर्ट कहती है कि ठीक है, हमने सजेशंस दिए सेंट्रल गवर्नमेंट को, उन्होंने नहीं उसको फॉलो किया, कुछ माना ही नहीं उसमें से, तो अब हमारे पास भी अधिकार है कि हम स्टेट लेवल पे उन लॉज को अमेंड कर देंगे। जैसा आप लोग देखते होंगे, आपने आईपीसी में अगर ध्यान से देखा होगा, जो बेर एक्ट थी वहाँ पे ना एक सेक्शन खत्म होने के बाद नीचे लिखा होता था स्टेट अमेंडमेंट्स, कहीं कर्नाटका ने कोई प्रोविजन ऐड कर दिया है या जो एग्जिस्टिंग प्रोविजन है उसमें कोई अमेंडमेंट कर दिया है। ठीक, तो अगर जिसने ध्यान नहीं दिया होगा, आप अपनी पुरानी बेट खोल के देखिएगा, वहाँ पे स्टेट अमेंडमेंट्स के सब कुछ लिखा है कि अगर स्टेट इस सेक्शन नंबर को कर्नाटका ने चेंज किया है, तमिलनाडु ने किया है, यूपी ने किया है, हरियाणा किया है, किस किस ने किया है, वो सब लिस्ट नीचे आ जाती थी। तो ऐसी कर्नाटक हाईकोर्ट कर्नाटक गवर्नमेंट कह रही है कि हम इन three no three new criminal laws को अमेंड करेंगे स्टेट लेवल पे।
These suggestions were a result of the analysis of the three, uh, three laws, ठीक, and a review report by an expert committee constituted by the Karnataka government. Karnataka government का कहना है कि जब ये लॉज एनफोर्स होने वाले थे उससे पहले हमने अपनी एक्सपर्ट कमेटी बना दी थी और इन एक्सपर्ट कमेटी का जो रिव्यू आया है कि इन इन प्रोविजंस को हमें अमेंड करने की आवश्यकता है, हम उनके उस ओपिनियन को कंसीडर करते हुए अपना अमेंडमेंट लेकर आएंगे, यानी कि स्टेट, अ, कर्नाटका स्टेट गवर्नमेंट में अब ये अमेंडमेंट किया जाएगा। पहले बात कर लेते हैं सजेशंस की कि जब सेंट्रल गवर्नमेंट ने सजेशंस मांगे, कर्नाटका गवर्नमेंट ने अपने क्या-क्या सजेशंस दिए थे, ठीक। पहला पॉइंट है, according to the article 348 mandate of the constitution, the names of all laws should be in English. This has been raised as the name of the laws are in Hindi. पहला पॉइंट तो इन्होंने काफी अच्छा उठाया, वैलिड भी था। उन्होंने बोला था कि जो आर्टिकल 348 का अगर हम यूज करें तो वहां पे इन्होंने बोला कि जितने भी लॉज बनते हैं उन सब की जो लैंग्वेज होगी वो इंग्लिश में ही होगी, ठीक। बट इसको कंसिडर नहीं किया गया क्योंकि वो सब हिंदी में है। दूसरा, in all the three laws, the majority of the provisions in the IPC have been retained and renumbered. The Karnataka government has suggested that the existing numbers and scheme of sections in the IPC be retained to avoid the unnecessary confusion. तो इन्होंने यही बोला कि जो, जो आईपीसी के जो सेक्शंस हैं, जो नंबर्स हैं, ठीक, उन नंबर्स को चेंज नहीं किया जाना चाहिए, ये सजेशन दिया था उन्होंने। इससे क्या होगा, बिना बात का एक अननेसेसरी कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, सेक्शंस तो वही है, मतलब, आ, सेक्शंस जैसे हमारा मर्डर हो गया, सारी चीज़ें तो वही हैं, कुछ भी चेंज नहीं किया है, तो आप सेक्शन नंबर चेंज करके एक बेफालतू का कंफ्यूजन क्रिएट कर रहे हो पूरे लीगल फ्रेटर्निटी में, ठीक। इससे प्रभावित कौन होगा, आम नागरिक तो नहीं होगा क्योंकि उनको पढ़ना नहीं है। इससे जो लॉ स्टूडेंट्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, एडवोकेट्स हैं, जजेस हैं, उनको ही कहीं ना कहीं अपना और वर्कलोड बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि वो सेक्शन सब याद करने पड़ेंगे। पहले 300 था, अब पता नहीं कहाँ पहुंचा दिया, ठीक। तो ये इन्होंने यही बोला था कि ये अननेसेसरी कंफ्यूजन क्रिएट करेगा सोसाइटी में, आप इसको हमारे सजेशन को कंसिडर करें। तीसरा पॉइंट था, as the majority of all provisions have been retained in the three criminal justice laws and only few provisions have been introduced, the purpose can be achieved through appropriate amendments inserted of enacting new acts. यहाँ पे इन्होंने यही बोला था कर्नाटक गवर्नमेंट ने कि जो तीन criminal laws आप लेकर आए हो, इसमें ज-, जितने भी प्रोविजंस हैं ज़्यादा से ज़्यादा अभी भी वही हैं, थोड़े बहुत आप अमेंडमेंट के थ्रू न्यू प्रोविजंस ऐड कर सकते थे। तो उन्होंने क्या बोला कि जितने भी न्यू लॉज, आ, जितने भी पुराने प्रोविजंस थे वो एज इट इज़ अभी भी वही हैं, अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा चीज़ लानी थी तो वो आप अमेंडमेंट के थ्रू ला सकते थे। पूरे के पूरे सेक्शंस को ऊपर से नीचे चेंज कर देना, ये कहीं ना कहीं आप कंफ्यूजन ही क्रिएट कर रहे हो, जो कि अच्छा नहीं है। तो इस सजेशन को भी इन्होंने अभी तक कंसिडर नहीं किया क्योंकि हमें पता है नंबर्स ऊपर नीचे हो चुके हैं।
Among the changes mulled by the state government included amendments to provisions under the BNS and other laws that criminalized hunger strike. The BSA allows police custody for 90 days, which is a violation of human rights. अभी जो violation of human rights की मैंने अभी बात करी थी, तो उन्होंने यही बोला था कि आप BSA में भारतीय ये BNS होगा, सॉरी, BNS में आप पुलिस कस्टडी दे रहे हो 90 डेज की। पहले क्या था, police custody max to max कितनी दे सकते थे, 15 डेज की, बट अब आप दे रहे हो 90 डेज की, तो ये कहीं ना कहीं आपके जो ह्यूमन राइट्स का वॉयलेशन कर रहे हैं। तो ये सजेशन भी इन्होंने कंसिडर नहीं करा। Speaking of the matter, H K Patil, Karnataka Law and Parliamentary Affairs Minister, said the government of Karnataka had made some recommendations earlier when the Union Minister, uh, Home Minister of India asked for it. Our Chief Minister had written almost 23 suggestions. देख रहे हो, 23 सजेशंस दिए थे जिसमें से कोई भी सजेशन को फॉलो नहीं किया गया। But the government of India had ignored those suggestions. That's why we are planning on introducing the amendments as far as our area of operation of jurisdiction is concerned, which is Karnataka. तो जो एच के पाटिल साहब हैं, जो Karnataka law and parliamentary affairs के मिनिस्टर हैं, उन्होंने यही बोला था कि जो हमारे कर्नाटका चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने 23 सजेशंस दिए थे, उस 23 में से कोई एक सजेशन भी फॉलो नहीं किया गया, उसको माना नहीं गया। तो इस कारणवश हमें अपने कर्नाटका एरिया में अगर किसी भी लॉ में अमेंडमेंट की ज़रूरत पड़ेगी या लगता है कि ये अमेंडमेंट होना चाहिए, तो हम अपने कर्नाटका एरिया में, स्टेट में इस अमेंडमेंट के थ्रू चेंजेस लेकर आएँगे। ठीक, ये तो बात हो गई कर्नाटका गवर्नमेंट की। कर्नाटका के साथ साथ तमिलनाडु गवर्नमेंट भी अमेंडमेंट लेकर आएगी, तो इनका क्या कहना देख लेते हैं। तमिलना-, Tamil Nadu government has decided to appoint a one man committee. इन्होंने भैया डिसाइड कर लिया कि हम एक वन मैन कमेटी गठित करेंगे और वो कौन होगा, मद्रास हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज होंगे। ठीक, एग्जामिन करेंगे उन तीनों criminal laws को और सजेस्ट करेंगे कि इन तीनों criminal laws में ऐसा क्या है जो अमेंडमेंट की जरूरत पड़ेगी तमिलनाडु स्टेट में। ठीक, तो आप याद रखना, ये भी प्रीलिम्स का क्वेश्चन बन सकता है या स्टैटिक जीके का बन सकता है कि तमिलनाडु अपना जो स्टेट में चेंज लाना चाहती है वन मैन कमेटी के थ्रू, उसमें रिटायर्ड जज कौन थे, उनका क्या नाम था। ठीक, the new criminal laws replacing the Indian Penal Code, Criminal Procedure Code and Evidence Act were enacted by Parliament and came into force from July 1st. However, in June this year, the Tamil Nadu Chief Minister wrote to the Union Home Minister requesting him to keep these laws in abeyance until the state's concerns were addressed. तो तमिलनाडु ने 1 जुलाई से पहले अपने सेंट्रल गवर्नमेंट से अपील करी थी, रिक्वेस्ट करी थी कि अभी आप 1 जुलाई को जो ये, आ, एनफोर्स होने वाले थे, आप अभी इसको एनफोर्स ना करें, कुछ टाइम के लिए इसको पोस्टपोन कर दीजिए, जिससे कि अभी आप जितने भी स्टेट्स के जो सजेशंस हैं उनको एक बार आप दोबारा से कंसिडर करें। बट स्टेट गवर्नमेंट ने नहीं सुनी और ये एनफोर्स हो चुके हैं हमारे फर्स्ट ऑफ जुलाई से। तो कर्नाटका या तमिलनाडु, ये दोनों गवर्नमेंट बिल्कुल तैयार हैं 3 criminal laws पे चेंजेस लाने के लिए। तो आप ध्यान रखिएगा कि क्या-क्या चेंजेस आ सकते हैं। वैसे देखा जाए तो प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि हम अगर तमिलनाडु का पेपर नहीं दे रहे हैं या कर्नाटका का नहीं दे रहे हैं तो हमें वो पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। बट आप ये देखिए कि इनके जो सजेशंस थे जो कि कहीं ना कहीं वैलिड भी थे कुछ पॉइंट तक, वो सजेशंस भी फॉलो नहीं किए गए। ठीक, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.